नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में उच्च डिग्री वाले को नहीं मिल पाएगी छोटी नौकरियाँ। Jharkhand में जिन लोगों के पास ऊँची डिग्रियाँ हैं वे निचले स्तर की सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई नहीं कर पाएँगे। राज्य में JSSC की परीक्षाओं की जो मौजूदा नियमावली है उसमें इस तरह के संशोधन का ड्राफ्ट राज्य सरकार के कार्मिक विभाग ने तैयार किया है। विभाग की दलील है कि जिन नौकरियों के लिए मैट्रिक की अर्हता निर्धारित है उसकी परीक्षाओं के लिए मैट्रिक से ऊपर की शैक्षणिक योग्यता यानी इंटर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट भी बड़ी संख्या में आवेदन कर देते हैं। ऐसी स्थिति में मात्र मैट्रिक पास अभ्यर्थियों का हक मारा जाता है। Jharkhand में सरकारी कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए परीक्षाएँ आयोजित करने की जिम्मेदारी जेएसएससी की है। कार्मिक विभाग ने जेएसएससी परीक्षाओं की नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव तैयार कर राज्य के मुख्य सचिव के पास विचारार्थ भेजा है। अगर इस प्रस्ताव को हरी झंडी मिल जाती है तो इसे अधिसूचित कर दिया जाता है, तो फिर मैट्रिक स्तर की परीक्षाओं के लिए इंटर, स्नातक या अन्य तरह की उच्च शिक्षा प्राप्त छात्र युवा आवेदन नहीं कर पाएँगे। हालाँकि यह अभी तय माना जा रहा है कि नियमावली में इस तरह का संशोधन होने पर इसका विरोध होगा। इसे कोर्ट में भी चुनौती दी जा सकती है, क्योंकि पूरे देश में शायद ही कहीं ऐसी व्यवस्था हो जिसमें उच्च शैक्षणिक डिग्री होने पर अभ्यर्थियों को किसी प्रतियोगी परीक्षा से डिबार कर दिया जाए। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में उनतीस प्रस्तावों पर लगी मुहर। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में चल रही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। Hemant कैबिनेट ने कुल उनतीस प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगाई है। कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा विभिन्न विभागों के मंत्री मौजूद रहे। Jharkhand निर्यात नीति को मंजूरी दी गई, यह पाँच साल तक लागू रहेगी। वहीं संविदा कर्मियों को अब मातृत्व अवकाश का लाभ मिलेगा। कैबिनेट की मीटिंग में पुरानी पेंशन योजना को भी मंजूरी दी गई है। वहीं राज्य कर्मियों को हेल्थ बीमा का लाभ मिलेगा। आईटीआई में नामांकन की प्रक्रिया ऑनलाइन की गई। वहीं Jharkhand के पूर्व मंत्री रणधीर कुमार सिंह, लुइस मरांडी, अमन कुमार बाउरी और नीलकंठ सिंह मुंडा पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में पीई दर्ज होगा। पीई दर्ज होने के इस प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। महंगामा जलापूर्ति योजना के लिए भी तिरासी करोड़ आवंटित किए गए हैं। Jharkhand में प्रशासनिक फेरबदल, बदले गए चौदह जिलों के डीसी। Jharkhand सरकार ने मंगलवार को चौदह आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफर पोस्टिंग किया है। अधिकारियों के तबादले की अधिसूचना जारी कर दी गई है। लिस्ट के अनुसार पलामू डीसी ए दोड्डे को dumka का डीसी बनाया गया, जबकि देवघर के डीसी मंजूनाथ भजंत्री को पूर्वी सिंहभूम का नया डीसी बनाया गया है। Jharkhand में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल हुआ है। सरकार ने चौदह आईएएस अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। सबसे प्रमुख नाम मंजूनाथ भजंत्री का है, जिन्हें पूर्वी सिंहभूम का डीसी बनाया गया। इसके अलावा पलामू के डीसी ए दोड्डे को dumka डीसी की कमान सौंपी गई। वहीं खूंटी के डीसी शशि रंजन को पलामू डीसी की जिम्मेदारी सौंपी गई है। वहीं रविशंकर शुक्ला को सरायकेला खरसावां का डीसी बनाया गया। शशि भूषण मेसरा को जामताड़ा और मृत्युंजय कुमार बर्नवाल को पाकुड़ का डीसी बनाया गया, जबकि कृषि निदेशक चंदन कुमार को रामगढ़ का डीसी बनाया गया है।
Jharkhand सरकार के निर्णय से सरकारी कर्मचारियों में खुशी की लहर। राज्य सरकार के कर्मियों के लिए मंगलवार का दिन मंगलमय रहा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में दो महत्वपूर्ण फैसले लिए जाते ही Jharkhand सचिवालय ढोल नगाड़ों की आवाज से गूंज उठा। सचिवालय कर्मियों ने एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर खुशी मनाई। बता दें, सचिवालय कर्मियों की इस खुशी में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी शामिल हुए। इस दौरान कर्मचारियों ने उन्हें भी फूल का माला और चादर भेंट कर आभार व्यक्त किया है। दरअसल राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने का निर्णय लिया, जिसके तहत सरकारी कर्मचारियों और उनके परिवार के सदस्यों को प्रतिवर्ष पाँच लाख तक की ओपीडी सुविधा के साथ चिकित्सीय सुविधा भी मिलेगी। वर्तमान समय में राज्य सरकार के कर्मियों को सरकार के द्वारा एक हज़ार रुपये प्रति माह चिकित्सा भत्ता मिलता था। चिकित्सा भत्ता को समाप्त करते हुए सरकार ने स्वास्थ्य बीमा का लाभ कर्मियों को देने का निर्णय लिया है। Jharkhand के स्कूली बच्चे पढ़ेंगे दिसोम गुरु शिबू सोरेन की जीवन गाथा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे अब दिसोम गुरु शिबू सोरेन के जीवन गाथा को भी जानेंगे। राज्य सरकार ने दिसोम गुरु शिबू सोरेन के नाम पर लिखी गई तीन पुस्तकों को क्रय करने का निर्णय लिया है। सरकार के द्वारा जिन तीन पुस्तकों का क्रय किया जाएगा उसमें सुनो बच्चों आदिवासी संघर्ष के नायक शिबू सोरेन की गाथा, दिसोम गुरु शिबू सोरेन और ट्राइबल हीरो शिबू सोरेन शामिल हैं। सुनो बच्चों आदिवासी संघर्ष के नायक शिबू सोरेन चित्रावली पर आधारित पुस्तक है। वहीं ट्राइबल हीरो शिबू सोरेन अंग्रेजी में लिखी हुई पुस्तक है। राज्य सरकार इन तीनों पुस्तकों का क्रय करके सरकारी विद्यालयों की लाइब्रेरी में बच्चों के पढ़ने के लिए रखने का काम करेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में मंगलवार को कैबिनेट की हुई बैठक में ज्ञानोदय योजना के तहत इन पुस्तकों को क्रय करने का निर्णय लिया गया है। Jharkhand में अपनी खोई जमीन फिर से पाने की कोशिश में नक्सली। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी Jharkhand में अपनी खोई हुई जमीन पाने की कोशिश कर रही है। इसके तहत 28 जुलाई से 3 अगस्त तक मनाए जाने वाले शहीद सप्ताह के दौरान कार्यक्रम की एक पूरी रूपरेखा तैयार की गई। बता दें, नक्सली संगठन भाकपा माओवादियों ने 28 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक शहीद सप्ताह मनाने का ऐलान किया है। शहीद सप्ताह को सफल बनाने के लिए बड़े पैमाने पर भाकपा माओवादी के द्वारा पोस्टर बैनर तैयार कर पुलिस के खिलाफ ग्रामीणों को भड़काने का काम शुरू किया गया। भाकपा माओवादी ने एक पत्र जारी करके भी संगठन की शक्ति को वापस लाने के लिए गुरिल्ला वार तेज करने का आह्वान किया है। बता दें, माओवादियों को सेंट्रल कमेटी ने शहीद सप्ताह को लेकर तेईस पन्नों का एक बुलेटिन जारी किया है, जिसमें अपनी खोई हुई ताकत को वापस पाने के लिए माओवादियों के सेंट्रल कमेटी ने कुछ ऐसे फैसले लिए जो भविष्य में Jharkhand सहित कई राज्यों के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकते हैं। डिप्टी सुपरिटेंडेंट के निरीक्षण में रिम्स से दलाल धराए। रिम्स में दो दलाल पकड़े गए हैं। दोनों दलालों को पकड़कर रिम्स के सुरक्षा कर्मियों ने बरियातू थाना पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस दोनों दलालों से पूछताछ भी कर रही है, जिसमें पता चला है कि दोनों दलाल मरीज को बहला कर बाहर के निजी दवा दुकानों से महंगी दवा खरीदने के लिए प्रेरित करते थे।
बता दें, Jharkhand के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में फिर से दलाल सक्रिय हो गए हैं। मंगलवार को रिम्स के डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर शैलेश त्रिपाठी के निरीक्षण में यह खुलासा हुआ है। निरीक्षण के दौरान दो दलालों को डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट ने पकड़ा। इसके बाद रिम्स में तैनात सुरक्षा कर्मियों ने दोनों दलालों को अपने कब्जे में ले लिया और मामले की सूचना बरियातू थाना पुलिस को दी गई। जानकारी मिलते ही पुलिस रिम्स पहुंची और दोनों दलालों को हिरासत में लेकर बरियातू थाना पहुंची, जहां दोनों दलालों से पूछताछ की जा रही है। बांग्लादेशी घुसपैठियों की जगह मणिपुर की करे चिंता जेएमएम। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन द्वारा Jharkhand में बांग्लादेशी घुसपैठियों पर दिए बयान पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पलटवार किया है। झामुमो के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि राज्यपाल को पता होना चाहिए कि Jharkhand का कोई भी सीमांचल बांग्लादेश के साथ जुड़ा हुआ नहीं है। बॉर्डर पर भी 24 घंटे केंद्र की तरफ से जवान तैनात रहते हैं। पत्रकारों से बात करते हुए सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि राज्यपाल केवल बीजेपी को सदन के लिए मुद्दा देने का काम कर रहे हैं। एक आदिवासी राज्य के सबसे बड़े संवैधानिक पर होने के नाते राज्यपाल को चाहिए था कि वह मणिपुर पर अपनी चिंता व्यक्त करे, लेकिन इस विषय पर उन्होंने कुछ नहीं कहा है। चाईबासा में अट्ठासी पदों पर भर्ती। Jharkhand के चाईबासा में अट्ठासी पदों पर वैकेंसी निकली है। इसके लिए चाईबासा जिला की आधिकारिक वेबसाइट पोर्टल पर नोटिस जारी किया गया। अगर आप यह नौकरी करना चाहते हैं तो आप प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से पढ़ें और आवेदन की प्रक्रिया को समय से पहले पूरा करें। बता दें, इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार अलग अलग निर्धारित किया गया है। चाईबासा जिला के इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन मेरिट और इंटरव्यू के द्वारा होगा। dumka में मेढक मेढकी की अनोखी शादी। dumka जिले के मसलिया प्रखंड क्षेत्र स्थित गोलबंधा पंचायत के गोलपुर गांव में आदिवासी समाज के किसानों ने बारिश होने की कामना को लेकर मंगलवार को मेढक और मेढकी की विधि विधान से शादी कराई। मसलिया में लगातार दूसरे साल ऐसा विवाह रचाया गया। दरअसल क्षेत्र के किसान बारिश नहीं होने से चिंतित है। इसको लेकर विभिन्न तरह के पूजा पाठ टोटका अपना रहे हैं। पलामू में बीएसएफ के जवान ने महिला सहित चार लोगों पर तलवार से किया हमला। मंगलवार 25 जुलाई को पलामू चर्चा में है। पहले मामले में छतरपुर में सौतेली मां ने अपने 12 साल के बेटे की हत्या कर दी। वहीं दूसरे मामले में पड़वा थाना क्षेत्र के गोल्हाना गांव में एक बीएसएफ जवान ने जमीन विवाद को लेकर अपने गोतिया पर तलवार से हमला कर दिया। इस हमले में पीडीएस डीलर सत्यदेव तिवारी की मौत हो गई। वहीं पीडीएस डीलर की पत्नी समेत तीन अन्य घायल हो गए। सभी घायलों को मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। वहीं पुलिस ने आरोपी बीएसएफ जवान को गिरफ्तार भी कर लिया है। बता दें, पलामू के गढ़वा थाना क्षेत्र स्थित कोल्हान गांव में बीएसएफ जवान उर्मिल तिवारी उर्फ रुपेश का अपने गोतिया साठ वर्षीय सत्यदेव तिवारी के साथ जमीन विवाद चल रहा था।
Jharkhand के पाँच पूर्व मंत्रियों की आय से अधिक संपत्ति की होगी जांच। राज्य सरकार ने पाँच पूर्व मंत्रियों के खिलाफ पीई की अनुमति भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को दी है। रघुवर सरकार में शामिल रहे मंत्रियों यानी कि अमर बाउरी, रणधीर कुमार सिंह, डॉक्टर नीरा यादव, लुइस मरांडी और नीलकंठ सिंह मुंडा के खिलाफ अब आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने की जाँच होगी। इन मंत्रियों के खिलाफ लगाए गए आरोपों को सत्य पाया गया है। इस आधार पर एसीबी ने पीई दर्ज कर जाँच करने का प्रस्ताव तैयार किया था। बता दें, मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में इससे संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। सबके खिलाफ गोपनीय सत्यापन कार्य पूरा कर लिया गया है। कैबिनेट ने इसके साथ ही कुल उनतीस प्रस्तावों को स्वीकृति प्रदान की है। प्रश्न पत्र लीक करने वालों को 10 साल की सजा। Jharkhand में प्रश्न पत्र लीक करने और धांधली करवाने वालों को 10 वर्ष की सजा से लेकर एक करोड़ रुपए जुर्माना तक का प्राविधान किया गया है। राज्य कैबिनेट की बैठक में सरकारी कर्मियों के लिए कई तोहफे दिए गए। सरकारी सेवकों, सेवानिवृत्त कर्मियों के साथ साथ निगम बोर्ड और विश्वविद्यालय कर्मियों को भी स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने का निर्णय लिया गया। इन्हें पूर्व में प्राप्त एक हज़ार रुपये मासिक की राशि को कम करते हुए पाँच सौ रुपये हेल्थ अलाउंस दिया जाएगा और शेष पाँच सौ रुपये को जोड़कर सालाना छः हज़ार रुपये का भुगतान करे हेल्थ पॉलिसी ली जाएगी। बता दें, इस राशि का भुगतान स्वास्थ्य विभाग देने वाली कंपनी को किया जाएगा। इसके साथ ही कैबिनेट ने संविदा पर कार्यरत कर्मियों को भी मातृत्व लाभ का फायदा देने का निर्णय लिया। इसके तहत कर्मियों को 120 दिनों तक का अवकाश मिलता है। राज्य में बड़े पैमाने पर एक्सपायर माल की बिक्री। अगर आप बियर के शौकीन हैं तो ज़रा संभल कर पिए। बता दें, बियर का सेवन करने के पहले इसे बनाने और एक्सपायरी की तिथि अवश्य देख ले। राज्य में बड़े पैमाने पर एक्सपायरी बियर की बिक्री हो रही है। इस संबंध में शिकायतें भी सामने आ रही है। बियर के ऐसे कई ब्रांड हैं जिसके बोतल व केन पर मैन्युफैक्चरिंग तिथि पिछले वर्ष की है। उल्लेखनीय है कि छः महीने से अधिक पुरानी बियर नुकसान पहुंचाती है। एक्सपायरी बियर की बिक्री प्रतिबंधित होने के बावजूद बाजार में हो रही है। कुछ दिन पहले ही Ranchi के रातू थाना क्षेत्र के दलादली स्थित सरकारी शराब की लाइसेंसी दुकान में नकली शराब बेचने के मामले का खुलासा हो चुका है। जब लोगों ने नकली शराब बेचने का वीडियो वायरल किया तो उत्पाद विभाग सक्रिय हुआ और फिर आरोपित को गिरफ्तार किया गया। कुख्यात प्रिंस खान गिरोह का शूटर अफजल गिरफ्तार। Jharkhand पुलिस की आतंकवाद निरोधक दस्ता ने धनबाद व पलामू पुलिस के सहयोग से धनबाद में सक्रिय रहे गैंगस्टर प्रिंस खान गिरोह के शूटर अफजल अंसारी को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया है। अफजल पलामू के मनातू थाना क्षेत्र के रहिया गाँव का रहने वाला है। उस पर गोविंदपुर, बैंक मोड़ व तोपचांची थाना में कुल चार मामले दर्ज हैं। ये मामले जानलेवा हमला, फायरिंग, बमबारी आदि से संबंधित है। एटीएस से मिली जानकारी के अनुसार अफजल अंसारी पर एक जून को धनबाद जिले के तोपचांची थाना क्षेत्र स्थित शान ए पंजाब होटल पर बमबारी व 10 जुलाई को गोविंदपुर थाना क्षेत्र में बिहारी लाल चौधरी के शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में गोलीबारी करने के आरोप की पुष्टि हुई है।
Jharkhand में एटीएस की छापेमारी, 109 ठिकानों पर पहुँची टीम। Jharkhand में पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर आतंकवाद निरोधक दस्ता ने 16 से 24 जुलाई तक अपराधियों के 109 ठिकानों पर छापेमारी की है। यह कार्रवाई धनबाद, रामगढ़, हजारीबाग, लातेहार, पलामू, Ranchi और बोकारो में हुई है। कुल 80 संदिग्धों का सत्यापन किया गया, जिसमें 45 संदिग्धों से पूछताछ और 36 को बॉन्ड भरवाकर छोड़ दिया गया। वहीं 10 फरार आरोपितों को एटीएस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस मुख्यालय में आईजी अभियान अमोल विनुकांत होमकर व एसपी एटीएस सुरेंद्र कुमार झा ने मंगलवार को बताया कि विभिन्न कुख्यात आपराधिक गिरोहों का डेटाबेस तैयार किया था। अपराधियों के विरुद्ध एटीएस की सख्ती जारी रहेगी, उनको शरण देने वालों को भी बख्शा नहीं जाएगा। पाकुड़ में महिला से सामूहिक दुष्कर्म मामले में प्रेमी की हुई पहचान। पाकुड़ थाना क्षेत्र के एक स्कूल के पास 36 वर्षीय आदिवासी महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म मामला में पुलिस ने 10 से 12 लड़कों के विरुद्ध मामला दर्ज किया है। पुलिस अनुसंधान में जुट गई है। महिला के प्रेमी की पहचान के लिए पुलिस मोबाइल की सीडीआर निकाल जांच में जुट गई। वहीं एसडीपीओ अजीत कुमार विमल स्वयं गंभीरता से मामले की जांच में जुटे हैं। वहीं एसआई प्रेमचंद्र भगत, एसआई जलधर हेम्ब्रम ने मंगलवार को प्रखंड मुख्यालय स्थित विभिन्न प्रतिष्ठानों में लगी सीसीटीवी फुटेज को खंगाला है। पीएम किसान की चौदहवीं किस्त 27 जुलाई को होगा जारी। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के चौदहवें किस्त का किसान बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब किसानों का इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। दरअसल 27 जुलाई को पीएम किसान की चौदहवीं किस्त जारी की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार पीएम नरेंद्र मोदी किसानों के खाते में पीएम किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। अगर आप इस योजना से जुड़े हुए हैं तो आपके लिए यह अच्छी खबर है। बता दें, इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो जल्द से जल्द पीएम किसान के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर सारे काम निपटा ले, नहीं तो चौदहवीं किस्त का पैसा अटक सकता है। बता दें कि अब तक किसानों के खाते में तेरहवीं किस्त का पैसा फरवरी महीने में ही डाल दी गई थी। मुहर्रम जुलूस को लेकर पुलिस अलर्ट। Ranchi में मुहर्रम का जुलूस 29 जुलाई को निकाला जाएगा। जुलूस में शांति व्यवस्था के लिए पुलिस पूरी तरह से अलर्ट पर है। शहर के प्रमुख चौक चौराहे पर अभी से ही पुलिस की तैनाती कर दी गई है। सुरक्षा के मद्देनजर जिले भर में 2000 अतिरिक्त फोर्स की तैनाती की जाएगी। इसमें जिला बल, जैप, रैप, सैप, आईआरबी आदि शामिल हैं। बता दें, शहर में लगे सीसीटीवी कैमरे से पूरे जुलूस की निगरानी की जाएगी। जुलूस की मॉनिटरिंग कंट्रोल रूम से भी होगी। इसके लिए कंट्रोल रूम में भी जवानों की तैनाती रहेगी। एसएसपी ने सभी कैमरों को दुरुस्त करने का भी निर्देश दिया है। शिक्षक पर छात्राओं के साथ छेड़खानी का आरोप, सड़क पर उतरे ग्रामीण। Ranchi के पिठौरिया इलाके में स्थित एक स्कूल के शिक्षक पर स्कूली छात्राओं के साथ छेड़खानी करने का मामला सामने आया है। मामला सामने आने के बाद ग्रामीण आक्रोशित हो गए और आरोपी पर कार्रवाई की मांग को लेकर सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों ने पिठौरिया थाना का घेराव कर दिया। पूरा मामला पिठौरिया स्थित निश्चय मेमोरियल स्कूल का है। स्कूल के शिक्षक जगन्नाथ मिश्रा पर तीन नाबालिग छात्राओं के साथ छेड़खानी का आरोप है।
हालांकि पुलिस ने मामले में त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी शिक्षक को गिरफ्तार भी कर लिया है। स्कूल में छेड़खानी की घटना सामने आने के बाद आसपास के ग्रामीण बेहद आक्रोशित हो गए। आक्रोशित ग्रामीण परंपरागत हथियार के साथ सड़क पर उतर गए। कुछ ग्रामीण सड़कों पर हंगामा करने लगे, वहीं कुछ ग्रामीणों ने थाने का घेराव भी किया है। Jharkhand में 28 जुलाई से बारिश। Ranchi मौसम केंद्र ने 26 से लेकर 28 जुलाई तक गर्जन और वज्रपात की संभावना जताते हुए चेतावनी जारी की है। इस दौरान बताया है कि दक्षिणी और मध्य Jharkhand में हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। वहीं राज्य के शेष भाग में भी हल्की वर्षा होने की बात कही गई। मौसम केंद्र के अनुसार 28 जुलाई से एक बार फिर मानसून गतिविधियों में तेजी आने की उम्मीद है। बता दें, मौसम केंद्र के अनुसार राज्य में 24 में से सिर्फ तीन जिले गोड्डा, सिमडेगा और साहेबगंज में समान वर्षा हुई है, जबकि Ranchi सहित बाकी के इक्कीस जिलों में सामान्य से भी कम वर्षा रिकॉर्ड किया गया। ऐसे नौ जिले हैं जहां वर्षपात की कमी पचास प्रतिशत से भी अधिक है, अर्थात इन जिलों में सामान्य से पचास प्रतिशत कम वर्षा हुई है। फ्री आयुष्मान कार्ड बनवा रही Jharkhand सरकार। इक्कीस जुलाई से Jharkhand सरकार के द्वारा सभी जिलों में आयुष्मान पखवाड़ा अभियान चलाया जा रहा है। यह अभियान चार अगस्त तक चलेगा। इसमें ऐसे लाभार्थियों को चयनित किया जाएगा आयुष्मान भारत योजना के पात्र हैं, लेकिन उनका कार्ड नहीं बन सका है। इसके अंतर्गत सहिया दीदी घर घर जाकर ई के वाई सी के माध्यम से आयुष्मान कार्ड बनवा रही हैं। ज्ञात हो कि इस कार्ड के जरिए सभी लाभुकों को प्रतिवर्ष पाँच लाख तक का इलाज मुफ्त किया जाता है। बता दें, इस कार्ड के एवज में किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना होगा। ऐसे लोग जो हरा, पीला और गुलाबी राशन कार्ड धारी हैं, वे इस योजना का लाभ ले सकते हैं। बीजेपी के पूर्व एमएलए संजीव सिंह ने मांगी इच्छा मृत्यु। Jharkhand के एक पूर्व विधायक ने कोर्ट से इच्छा मृत्यु की मांग की है। मामला धनबाद से जुड़ा है, जहां पूर्व डिप्टी मेयर नीरज सिंह हत्याकांड में भाजपा के टिकट से झरिया के पूर्वी विधायक रहे संजीव सिंह साल 2017 से जेल में बंद हैं। ग्यारह जुलाई 2023 को जेल वार्ड में गिरने से वो गंभीर रूप से घायल हो गए थे। ग्यारह जुलाई को जेल प्रशासन ने S N M M C H अस्पताल में उनको इलाज के लिए भर्ती कराया था। तब से पूर्व विधायक ऑक्सीजन पर हैं। पूर्व विधायक की पत्नी सह भाजपा नेत्री रागिनी सिंह ने बेहतर इलाज के लिए निजी अस्पताल ले जाने की मांग न्यायालय व कोर्ट से लगातार की है, लेकिन आदेश नहीं मिल पाया है। खूंटी में सड़क हादसे में चार की मौत। खूंटी में भीषण सड़क हादसा में चार लोगों की मौत हो गई है। Ranchi से आ रहे हाईवा ने एक ऑटो को अपनी चपेट में ले लिया, जिसमें सवार सभी लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। बता दें, खूंटी जिले के तोरपा थाना क्षेत्र में Ranchi से बालू लोड करने जा रहे एक हाईवा ने ऑटो को जोरदार टक्कर मार दी। इस हादसे में एक महिला समेत कुल चार लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। तोरपा थाना क्षेत्र के डंडा टोली गांव की यह घटना बताई जा रही है।
Jharkhand के चार वृद्धाश्रम में रहते हैं 200 वरिष्ठ नागरिक। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री प्रतिमा भौमिक ने बताया है कि देश के सभी राज्यों में 601 वृद्धाश्रम संचालित हैं, जिनमें चार वृद्धाश्रम Jharkhand में चल रहे हैं। देवघर, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां में इन वृद्ध आश्रमों का संचालन निःशुल्क रूप से किया जा रहा है। बता दें, Jharkhand के चार वृद्ध आश्रमों में 200 वरिष्ठ नागरिक रहे हैं, जबकि उड़ीसा जैसे छोटे से राज्य में उनासी वृद्ध आश्रम है, जहां इक्कीस सौ वरिष्ठ नागरिक रहते हैं। वरिष्ठ नागरिकों के आश्रय, पोषण, चिकित्सीय देखभाल और मनोरंजक कार्यकलाप जैसी सुविधाओं के साथ भारत में 601 वृद्ध आश्रमों का निःशुल्क संचालन किया जाता है। इसका संचालन विभिन्न स्वयंसेवी संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। धन्यवाद।